हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब। दोस्तों, Pakistan दुनिया के लिए एक रॉग नेशन, सरदर्द बना हुआ है। दुनिया में अगर कहीं दंगे होते हैं, दुनिया में कहीं आप बॉम्ब ब्लास्ट होते हैं, आतंकवादी हमला होता है और कहीं ना कहीं धर्म के नाम पर गला काटा जाता है, तो उसकी तार थोड़े या ज़्यादा रूप में ही सही इंडिया सॉरी Pakistan से जुड़े हुए दिखाई देते हैं। इंडिया का तो भाई सीधी सी बात है, इंडिया का नाम तो कहीं ना कहीं कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, स्पेस टेक्नोलॉजी इस तरीके के साइंटिस्टों में मिलता है, Pakistan का नाम आतंकवादियों में मिलता है। अब जैसी शिक्षा दोगे वैसे ही बच्चे बड़े होकर बनते हैं। अब यहां Karachi का एक इशू है जिसके अंदर Karachi में सेना के खिलाफ एक विद्रोह टाइप में उखड़ गया है और पिछले कई दिनों से ये विद्रोह की खबरें आ रही हैं। आज मैं इसके ऊपर डिस्कशन करने जा रहा हूं और जो एक टैगलाइन आप लोगों ने देखी कि क्या Pakistan के टूटने की आहट है, तो हम उसके ऊपर भी डिस्कस करने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको देना चाहूंगा। और दोस्तों इंफॉर्मेशन ये है कि कोरोना पीरियड के अंदर सब बच्चे अपने अपने घरों में बैठ के परेशान हो चुके हैं, स्टडीज़ डिस्टर्ब हो चुकी है। लेकिन मैं यही चाहूँगा कि आपकी स्टडीज़ क्यों डिस्टर्ब हो, इसीलिए हम लोगों ने आप लोगों के लिए बेसिक NCERT का कोर्स जो है, बेसिक NCERT का कोर्स जो है वो लॉन्च किया है। इस कोर्स के अंदर हम आप लोगों को कंप्लीट NCERT कंपटीशन लेवल पर पढ़ाकर जीएस का जो पोर्शन किसी भी एंट्रेंस एग्जाम का होगा उसे कंप्लीट करवा देंगे। उसमें आप वन डे एग्जाम की जो जीएस होगी वो तो कंप्लीट करोगे ही, यूपीएससी और पीएससी के एग्जाम्स के लिए यूपीएससी और पीएससी के एग्जाम्स का जो पीटी है वो वाला पोर्शन अच्छे से हो जाएगा और साथ में यूपीएससी और पीएससी के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होंगे हम उसे भी सॉल्व करवाएंगे। ज़माना इस समय पर कड़की का है, लोगों के मैक्सिमम लोगों के काम धाम बंद हो चुके हैं, इकोनॉमी सिकुड़ चुकी है, हमारी आमदनी कम हो चुकी है, हालात खराब हो चुके हैं और ऐसे में पढ़ाई लिखाई जारी जारी रखना ज़रूरी है। मैं समझ सकता हूँ मेरे पास भी पैसे नहीं हैं, आपके पास भी पैसे नहीं हैं, लेकिन खर्चा चलाना ज़रूरी है और काम पढ़ाई को जारी रखना भी ज़रूरी है। ऐसे में हमने एक बहुत basic amount 500 rupees per month का कोर्स ये लॉन्च किया है। इसमें आप मंथली पेमेंट करके हमारे से जुड़ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। टाइम वेस्ट करके कोई फ़ायदा नहीं है। दोस्तों अब हम आ जाते हैं Karachi के अंदर होने वाले दंगों के ऊपर। मामला समझिए, पिछले काफ़ी टाइम से अगर आप देखेंगे तो ये मामला तब से है जब पुलवामा के ऊपर अटैक हुआ था और पुलवामा पर अटैक होने की वजह से इंडियन आर्मी अपने अलर्ट पर थी और पाकिस्तानी आर्मी अपने अलर्ट पर थी। ऐसे में ही वहां सबसे पहली खबर आई और वो खबर ये आई कि जितनी भी Karachi के अंदर जितने भी ब्रिगेडियर्स और ब्रिगेडियर रैंक के ऑफिसर्स और मेजर रैंक के ऑफिसर्स थे वो सामूहिक छुट्टी पर चले गए। ये खबर आई थी जब इंडिया और Pakistan की जो टेंशन थी, सॉरी पुलवामा अटैक पर नहीं, ये पिछले साल की बात है, कोरोना पीरियड में जब Pakistan और सॉरी इंडिया और चाइना की टेंशन्स अपने पीक पर थी, तो उसी टेंशन के पीक पर टाइम पर होने की वजह से टाइम पर हो, पीक टाइम, पीक पोजीशन पर थी, तो वैसी ही पोजीशन Pakistan के साथ भी बनी हुई थी। तो Pakistan की आर्मी भी उस समय पर छुट्टी पर गई हुई थी, वो Pakistan के भी बहुत सारे ऑफिसर छुट्टी पर गए हुए थे। और बात जो खबरों में आई वो ये आई थी कि उनका आरोप था कि इंडिया से लड़ने के लिए तो हमें भेज रखा है और जो पंजाब की फोर्सेस हैं उन्हें आपने रावलपिंडी की ऐशो आराम की जिंदगी गुजर बसर करने के लिए दे रखी है। तो एलएसी के ऊपर, कश्मीर मामले के ऊपर, कश्मीर के ऊपर जितने ब्रिगेडियर और मेजर रैंक के ऑफिसर्स थे सिंध इलाके के, वो सारे छुट्टी पर चले गए। और कहीं ना कहीं जो सिंध इलाके की जो सेनाएँ थी, ब्रिगेड्स थी, वो भी छुट्टी की अर्जी दायर करना शुरू कर चुकी थी। उस मामले को कैसे ना कैसे करके अंदर खाते दबाया गया। लेकिन उसके बाद अगर आप देखते हैं तो सिंध पुलिस और सिंध आर्मी की आए दिन झड़प की खबरें आ रही हैं कि सिंध पुलिस वाले और सिंध आर्मी, सिंध पुलिस, सिंध के पुलिस वाले और सिंध की जो फोर्स है, वो पाकिस्तानी आर्मी है, दोनों आपस में लड़ झगड़ रही हैं। और हालात तब पीक पर पहुँच गए जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैप्टन सरफराज को, जो बेनजीर भुट्टो के दामाद और बिलावल भुट्टो के जीजाजी हैं, उनको एक होटल से गिरफ्तार कर लिया। सॉरी, नवाज शरीफ के जो दामाद हैं उनको गिरफ्तार कर लिया कैप्टन सरफराज को। और उसके बाद सिंध पुलिस के जो डीआईजी थे उनको हाउस अरेस्ट कर लिया, उनको किडनैप कर लिया गया। सोचकर देखिए, सेना ये काम कर रही है Pakistan के अंदर, सिंध प्रांत के अंदर। तो सेना और पुलिस का कॉन्फ्लिक्ट उसके बाद आमने सामने आया। सड़कों के ऊपर पुलिस के जो रेंजर्स हैं, पुलिस के जो फोर्सेस, पुलिसमैन हैं और सेना के जो रेंजर्स हैं, आपस में भिड़ते हुए नजर आए और यह खबर एक तरीके से आम होती हुई नजर आ रही है। जब तक सिंध पुलिस और आर्मी आपस में भिड़ रही है, और जनरली यहाँ पर पुलिस और आर्मी वाले जब आपस में भिड़ते हैं तो पुलिस वाले तो सिंध के ही लोकल हैं और आर्मी मैन जो हैं वो जनरली पंजाब के फोर्सेस से होते हैं, पंजाब इलाके से होते हैं। यहाँ इसमें भले ही आपको आर्मी और पुलिस दिखाई दे रही हो, लेकिन मुझे यहाँ एथनिसिटी दिखाई देती है, एथनिसिटी की फॉल्ट लाइंस दिखाई देती हैं। पंजाबी बनाम सिंधी, पंजाबी बनाम बनाम बलूची दिखाई देता है। यस, मुझे पंजाबी बनाम सिंधी, पंजाबी बनाम बलूची दिखाई देता है। और जब पंजाबी वर्सेस सिंधी और पंजाबी वर्सेस बलूची दिखाई दे रहा होता है तो उसी वजह से इनके बीच में कलेश हो रहा है। और Pakistan जो इस्लाम के नाम पर तो भले ही बना, लेकिन इस्लाम की आइडेंटिटी को यूनाइट करने के चक्कर के अंदर वो कहीं ना कहीं रीजनल और लैंग्वेज को भूल चुका है।
और इस वजह से सारी की सारी जो पावर है, सारे रिसोर्सेज हैं, वो सिर्फ और सिर्फ पंजाब के जो लोकल्स, पंजाब की जो पॉपुलेशन है और पंजाब की लीडरशिप और पंजाब के जो लोग हैं, उन्होंने अपनी तरफ इकट्ठा कर लिया, बाकी Pakistan को कुछ नहीं मिल रहा। यही एक रीजन है कि इन लोगों के बीच में इतना जबरदस्त आज के दिन कॉन्फ्लिक्ट है कि Karachi, देखिए, सोचकर देखिए, पूरे Pakistan की इकोनॉमी का 70% जो है वो Karachi से निकलता है। 70% जो कंट्रीब्यूशन है वो Karachi का है। पूरे Pakistan की इकोनॉमी का 70% जो कंट्रीब्यूशन है वो Karachi का है, लेकिन पूरे Pakistan के जीडीपी का 60% जो है वो पंजाब खा जाता है। और यहां पर सोचकर देखिए, 80-85% जो रिसोर्सेज हैं वो बलूचिस्तान में हैं, लेकिन फोर्सेस और गवर्नमेंट की जो फोर्स को देखोगे तो इस फोर्स के अंदर 90% जो हैं वो पंजाबी हैं, फोर्स को अगर उठाकर देखें। और उसी तरीके से अगर आप, अ, बाकी जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को उठाकर देखेंगे तो वहां पर 80% के करीब पंजाबी हैं। यानी पूरा रिसोर्सेज, पूरा खर्चा, पूरा सब कुछ पंजाब हजम कर जाता है। और उसके बाद यहां फोर्स के दम पे Karachi को दबाने की कोशिश की जाती है, फोर्स के दम पे ही बलूचिस्तान को। और सोच कर देखिए, पख्तून इलाकों के ऊपर तो, पठानों के ऊपर तो पाकिस्तानी एयरफोर्स बम ड्रॉप करती है। Pakistan की एयरफोर्स अपने ही नागरिकों के ऊपर बॉम्ब्स ड्रॉप करती है। तो अब आप अंदाजा लगाकर देख सकते हैं कितना बुरी दुर्गति देश की हो रखी होगी, लेकिन हो रखी है। अब जब यहां पर दुर्गति है तो असलियत में माने या ना माने, ये एक तरीके के एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, ये एक तरीके के एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। और इन एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स का मतलब है प्रजातीय दंगे हैं, जिसके अंदर या फिर यूं कहें कि रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स इतने ज्यादा नहीं बढ़ते जितने एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ते हैं, जिसमें एक तरफ पंजाबी है, दूसरी तरफ बलोच है, तीसरी तरफ बलोच है, तीसरी तरफ सिंध है और चौथी तरफ पख्तून है। समझे? और यहां अगर आप देखेंगे तो बलोचों की आपको मिलेगी Baloch liberation army, Baloch liberation army, Sindh वालों की मिलेगी सिंध लिबरेशन आर्मी। और ये लोग खुलकर अभी कुछ दिन पहले ही बलोच लिबरेशन आर्मी ने 25 पाकिस्तानी सैनिकों को मार गिराया था। सिंध लिबरेशन आर्मी आए दिन हमले करती है बीआरआई प्रोजेक्ट के ऊपर, सीपैक के ऊपर। और ये कलेश तब और ज्यादा बढ़ गया, ये कलेश तब और ज्यादा बढ़ गया जब ये जो कॉरिडोर है, यहां ग्वादर पोर्ट, ग्वादर पोर्ट से Karachi होते हुए इस पूरे कॉरिडोर को पंजाब के अंदर घुमा घुमा के ले जाया गया है।
पंजाब को संपन्न किया, बलूचिस्तान को यहां पर कुछ नहीं मिला, सिंध के भी मैक्सिमम इलाके को इससे कुछ नहीं मिला और सारा प्रॉफिट पंजाब चला गया। पख्तून इलाकों को भी कुछ नहीं मिला, ना तो पख्तून को मिला, ना सिंध को मिला, ना बलोच को मिला। इस वजह से भी ये ज्यादा गुस्से में है कि हमारी तो कहीं पर भागीदारी ही नहीं। सबसे ज्यादा घाटे में बलोच रहे, फिर सिंध रहे। और यही रीजन है सिंध के अंदर आए दिन डिस्प्यूट्स क्रिएट हो रहे हैं। और आज के दिन सबसे ज्यादा डिस्प्यूट वहां के लोकल्स प्लस वहां के पुलिस एक तरफ है और आर्मी दूसरी तरफ है। और इस बार लोकल्स वर्सेस आर्मी जब हुआ है, लोकल्स वर्सेस आर्मी जब हुआ है और लोकल्स के ऊपर गोलियां बरसाई गई हैं, तो उसके पीछे का रीजन ये है दोस्तों कि असलियत में आर्मी जो है वो वहां पर लैंड ऑक्यूपाई कर रही है। और इस चीज को आप देखेंगे कि पाकिस्तानी आर्मी अपने आप में पाकिस्तान का सबसे बड़ा लैंड माफिया है। वो कौन से इलाके की कौन सी जमीन पर कब कर्जा कब्जा कर ले, कोई उसका कंट्रोल नहीं है किसी का भी। आर्मी खुद में एक लैंड माफिया है। ऐसी सिचुएशन में जब लोगों की जमीनें छीनी जा रही हैं और उन जमीनों को आर्मी के जनरल्स को बेचा जाता है, दी जाती है और वो जनरल्स उसे सोने के भाव बेचते हैं, तो Pakistan के अंदर सिंध की जनता इस चीज से बहुत ज्यादा गुस्से में है। और यही गुस्सा Pakistan के लोकल्स वर्सेस आर्मी की फॉर्म में दिखाई दे रहा है और वहां पर इस समय पर गोलीबारी चल रही है, प्रोटेस्ट चल रहा है, आर्मी और लोकल्स का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। आगे ये धीरे धीरे कैसे होगा, क्योंकि ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता जाएगा। आर्मी अपने आप को सुधारने के मूड में नहीं है। अगर इन्होंने सुधारना होता तो जब बांग्लादेश आजाद हुआ तभी सुधार लिया होता, और अगर सुधारना होता तो बलूचिस्तान और सिंध के साथ वो हरकत नहीं करते जो इन्होंने किसी समय पर बंगालियों के साथ की थी। पाकिस्तानी सुधरने वाले नहीं हैं और यही एक कारण है, जब आप अपने इतिहास से और अपनी गलतियों से नहीं सीखते तो बर्बादी आपका इंतजार कर रही होती है। और वही बर्बादी यहां पुलिस और आर्मी, लोकल्स और आर्मी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स के रूप में दिखाई दे रही है, गोलियां चलने के रूप में दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, अभी आगे आगे जो भी भविष्य में होगा वो तो समय बताएगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।